सर मुडाया नहीं पढ़ने लग गए ओले ये बात बिलकुल सही बैठ रही है इस समय जंजारपूर नगर थाना पुलिस के लिए जी हम बात करने वाले हैं 21 माई को घटित उस चर्चित गैंग रेप के बारे में जिसमें एक 30 वर्षिये महिला के साथ 5 मन चले युवकों ने चाकू की नोक पर गैंग रेप किया जैसे ही ये खबर जंजारपूर और मधुवनी छेतर में फैली लगातार लोगों में एक सुकता फैल गई ये आखिर ऐसे कैसे हो गया जिया अभी सुखेत हत्या कांड का मुख्य आरोपी पुलिस की गिरफ्ट में भी नहीं आया है कि इस से पहले जंजारपूर पुलिस थाना की लिए एक सिरदर्दी और बढ़ चुकी है क्योंकि जिस प्रकार से पांच मंचले युवकों ने ना केवल महिला के साथ गैंग रेप को अंजाम दिया है बलकि उसका एक वीडियो भी बनाया है और जिसे वाइरल करने के नाम पर वहे उन्होंने इतनी बड़ी घटना को अंजाम दिया है जैसे ही ये वीडियो जंजारपूर और मधुवनी चेतर में पहुचा लोगों ने पुलिस थाना के पुलिसिये रवये के उपर एक सावालिया निशान उठाना शुरू कर दिया है कि आखिर जंजारपूर में अपराधियों का मनुवल इतना कैसे बढ़ गया है जी हाँ ऐसी ही एक अपराधि गटना की सूचना जंजारपूर नगर थाना चेतर के अंतरगत से आ रही है जहां पर एक 30 वर्षिये महिला के साथ 5 मंचले युवकों ने गैंग रिप किया है ना के वो लोगों ने गैंग रिप किया है बलकि चाकू की नोक पर इस वीडियो को वीडियो भी बनाया है और वीडियो को वाइरल करने के नाम पर हो सकता है डालाया धमका कर इस तरह की बड़ी घटना को अंजाम दिया है महिला धंजारपूर नगर थाना चेतर की बताई जा रही है और आरोपी भी नगर थाना चेतर के ही बताई जा रही है प्राप्त जानकारी के अनुसार महिला एक इस्थानिय गैस्ट हाउस में काम करती थी जहां से पांच युवक उन्हें जबरदस्ती रात को आठ बजे घटना 21 मई की बताई जा रही है जहां पर 21 मई को उस पांच चले पांच मन चले युवकों ने उस महिला को चाकू की नोक पर एक दूर आम की गाची में ले गए और वहां पर इतनी बड़ी घटना को अंजाम दिया साती सात वीडियो में ये भी दिख रहा है कि किस प्रकार से मन चले युवक खुशी से और काफी जादा इशारों के द्वारा भी पुलिस के ऊपर एक सवालिया निशान लगा रहे है और जैसे ही यह घटना के बारे में जनजारपूर की जनता को पता चला जनजारपूर की जनता में एक भारी आक्रोश देखने को मिल रहा है जिस प्रकार सुखेत हत्याकांड जनजारपूर नगर थाना पुलिस के लिएक सिरदी बना हुआ है वही पर इस गैंग रेप ने पुलिस के माथे पर लकीरे खिच दी है और अब पुलिस कुछ भी बोलने से बच रही है लगातार पुलिस से उचा जा रहा है लेकिन वो कोई भी जवाब देने में इस समय असमर्थ है कल यानि की 28 तारिक को इस घटना की मामला दर्ज किया गया प्राप्त जानकारी के अनुसार 24 तारिक को भी मामले को लेकर महिला एवं उसका पती धंजारपुर पुलिस थाना में पहुँचा लेकिन थाना ध्यक्ष ने इस केस को लेने से इनकार कर दिया लेकिन लगातार दवाब में कल इस मामले को दर्ज किया गया और साथ-साथ कुछ आरोपियों का बयान लिया गया कुछ आरोपी इसमें फरार बताए जा रहे है जबकि एक आरोपी को पकड़ा भी गया है मामला बहुत संगीन है और जंजारपूर पुलिस के लिए एक बहुत बड़ी पहली है एक तरफ सुखे थत्याकांड और दूसी तरफ ये सामूही गैंग रेप निशित रूप से जंजारपूर की पुलिस के उपर ये सवालिया निशान है और कहीं न कहीं मधुबनी, SP और साथ-साथ बड़े-बड़े प्रशाशनिक पदादिकारी वा नियाइक पदादिकारी के लिए भी अब ये एक चुनोती बन गई है कि आखिर सुखेत हत्याकांड के बाद इस सामूही गैंग रेप में फरार व्यक्ति को कैसे पकड़ा जाए इसका एक वीडियो भी वाइरल हुआ है, वीडियो भी आप देख रहे होंगे, हालकि वीडियो को वीडियो बहुत संगीन है, बहुत कॉन्फिडेंशल है और बहुती ज्यादा सेंसितिव है, जिसको लेकर आप इसे नहीं देख पा रहे होंगे लेकिन वीडियो 35 सेकंड का है, जो लगातार इस समय वाइरल हो रहा है, हम इस तरह की सूचना आपको लगातार देते रहते हैं, और कही न कहीं इस अपराधिक घटना ने ना केवल लोगों के दिल में, बल्कि कहीं न कहीं इस अपराधिक घटना ने ना केवल जंजारपुर पुलिस के उपर सवालिया निशान लगा दिया है, बल्कि आज आम आदमी भी डर चुका है कि आखिर ये जंगल राज नहीं है, तो क्या है इस तरह की घटना समाज में मानवता को सर्मसार करने वाली घटना है, आरोपी में से कुछ एक को पकड़ा गया है, बाकी अभी फरार बताए जा रहे है पुलिस अब क्या कदम उठाती है, और कितनी जल्दी इस मामले का उद्भेदन करती है, और यदि उद्भेदन करती है, तो आरोपी कैसे पकड़े जाते है, ये देखना काफी दिल्चस्प होगा हाला कि जंजारपूर में इस समय ये एक चर्चा का विशे है, हमने इस खबर को आप तक पहुचाया, उमिद्ध इस खबर से जुड़ी सभी छोटी बड़ी खबरों के लिए लगातार देखते ने खबर आसपास, जैहिंद, जैभारत, जैमित